जय श्री कृष्णा राधे दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Acharya pt ajay sharma में बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम आपको बताएंगे कजरी तीज के बारे में। कजरी तीज का व्रत कब रखा जाएगा, पूजा विधि क्या रहेगी, चंद्रोदय का क्या समय रहेगा एवं कजरी तीज का क्या महत्व है, ये त्यौहार किस लिए मनाया जाता है, ये सब जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे। इसलिए वीडियो के अंत तक आप अवश्य बनी रहिए। हाल ही में हरियाली तीज का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया गया था। अब उसके बाद सुहागिन महिलाएं कजरी तीज की तैयारी में जुट गई हैं। यह त्यौहार सुहागिनों के लिए बेहद खास होता है। कजरी तीज को सातुड़ी तीज या बड़ी तीज तथा ग्रामीण अंचलों में इसे तीजा के नाम से भी जाना जाता है। यह पर्व उत्तर प्रदेश के बनारस तथा मिर्जापुर, राजस्थान, बिहार में विशेष रूप से मनाया जाता है। इस दिन विवाहित महिलाएं भगवान शिव और माता पार्वती के साथ चंद्रमा की पूजा करती हैं। इस त्यौहार को मनाने का समय खास होता है। इसे भाद्रपद मास में कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को कजरी तीज का त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। कजरी तीज के दिन सुहागनें पति की लंबी आयु की कामना के लिए व्रत रखती हैं। इस साल भाद्रपद में कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि 22 अगस्त गुरुवार को मनाई जाएगी। कजरी तीज के दिन सुहागनें पति की लंबी आयु की कामना के लिए इस व्रत को रखती हैं। इस साल भाद्रपद मास में कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि 22 अगस्त को मनाई जाएगी। ऐसे में इसी दिन कजरी तीज का त्यौहार बड़े धूमधाम के साथ मनाया जाएगा। पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि 21 अगस्त 2024 को शाम पाँच बजकर छः मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 22 अगस्त 2024 को दोपहर एक बजकर चालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। उदय तिथि के अनुसार कजरी तीज 22 अगस्त को मनाई जाएगी। यह पर्व उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और राजस्थान सहित कई राज्यों में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। जिस तरह से हरियाली तीज, हरितालिका तीज का पर्व महिलाओं को बहुत मायने रखता है, उसी तरह कजरी तीज भी सुहागिन महिलाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण त्यौहार माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक वर्ष भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि यानी कि रक्षाबंधन के तीन दिन बाद कजरी तीज मनाई जाती है। हरियाली और हरितालिका तीज की तरह कजरी तीज भी अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए रखा जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं पति की लंबी उम्र के लिए दिन भर निर्जला व्रत रखती हैं और करवा चौथ की तरह शाम के समय चंद्रमा को अर्घ देने के बाद व्रत का पारण करती हैं। इस दिन शिवजी और माता पार्वती की पूजा की जाती है। मान्यता है कि कजरी तीज के दिन विधि पूर्वक पूजा करने से भगवान शिव और माता पार्वती प्रसन्न होते हैं और सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करते हैं। कजरी तीज के दिन किस प्रकार से पूजन करना चाहिए? कजरी तीज के लिए सर्वप्रथम नीमड़ी माता को जल व रोली के छींटे दें और चावल चढ़ाएं। नीमड़ी माता के पीछे दीवार पर मेहंदी, रोली और काजल की तेरह तेरह बिंदियाँ उंगली से लगाएं। मेहंदी, रोली की बिंदी अनामिका उंगली से लगाएं और काजल की बिंदी तर्जनी उंगली से लगानी चाहिए। नीमड़ी माता को मोली चढ़ाने के बाद मेहंदी, काजल और वस्त्र चढ़ाएं। दीवार पर बिंदियों के सहारे लच्छा लगा दें। नीवड़ी माता को कोई फल और दक्षिणा चढ़ाएं और पूजा के कलश पर रोली से टीका लगाकर लच्छा बांधें। पूजा स्थल पर बने तालाब के किनारे पर रखे दीपक के उजाले में नींबू, ककड़ी, नीम की डाली, नाक की नथ, साड़ी का पल्ला आदि रखें। इसके बाद चंद्रमा को अर्घ दें। इसलिए इस दिन चंद्रोदय कब होगा यह जान लेना भी बहुत ज़रूरी है। हिंदू पंचांग के अनुसार कजरी तीज के दिन चंद्रोदय रात आठ बजकर बीस मिनट पर होगा। वहीं उसके बाद चांद को अर्घ दें और फिर व्रत को खोलें। वहीं आपको बता दें कि चंद्रोदय होने पर एक लोटे में जल के साथ रोली, मोली, अक्षत डालकर अर्घ दें। इसके बाद भोग लगाएं। इसके बाद ही एक जगह खड़े होकर के चार बार परिक्रमा कर लें। अब हम आपको बताएंगे कजरी तीज के महत्व के बारे में। कजरी तीज का धार्मिक क्या महत्व है? शिव पुराण के अनुसार भोलेनाथ को पति रूप में पाने के संकल्प के साथ माँ पार्वती ने 108 साल तक तपस्या कर भोलेनाथ को प्रसन्न किया था। तभी से इसको कजरी तीज या कजली तीज के रूप में मनाया जाने लगा। इस दिन सुहागिन पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं। साथ ही कजरी तीज को संतान प्राप्ति के लिए खास माना जाता है। इसलिए महिलाएं संतान सुख पाने के लिए विधि विधान के साथ पूजा करके तीज माता की कथा भी सुनती हैं। साथ ही कजरी तीज के दिन सुहागिन और कुंवारी कन्याएं एकत्र होकर कजरी गीत भी गाती हैं। प्राय लोग नावों पर चढ़कर कजरी गीत गाते हैं। यह वर्षा ऋतु का एक विशेष राग है। ब्रज के मल्लाहों की भांति यहाँ पर यह प्रमुख वर्षा गीत माना जाता है। इस दिन झूला भी पड़ता है। घरों में पकवान मिष्टान बनाए जाते हैं। ग्रामीण बालाएं तथा वधुएं हिडोले पर बैठकर कजरी गीत गाती हैं। वर्षा ऋतु में यह गीत पपीहा बादलों तथा पूर्वा हवाओं के झोंकों से बहुत प्रिय लगता है। प्रिय श्रोताओं, ये थी कजरी तीज के व्रत की संपूर्ण जानकारी। मैं आशा करता हूँ आपको यह जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। तो कृपा करके वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। जय श्री राधे।